पुराने जमाने में शादियां बेहद ही साधिगी के साथ हुआ करती थी लेकिन अब ट्रेंड पूरी तरह से बदल चुका है प्री वेडिंग शूट से लेकर ठीम तक तमाम ऐसी चीजें आ गई हैं जिसके लिए लोग शादी बियां में पानी की तरह पैसा बहाते हैं खाने भीने सहीत कुछ वेवस्ता लाजवाब होती हैं पर जरा सोचिए कि आप शांदार वेडिंग में गए और वहां जाकर आपको रोटियां खुद ही सेखनी पड़ें तो आपको कैसा महसूस होगा यकीनन कोई भी ऐसा नहीं करना चाहेगा पर भाईया मोडन जमाने में जो चलन बन जाए वही कम है आज तक किसी ने नहीं देखा होगा कि किसी ने दावत दी हो और वहां जाकर खुद से रोटी सेख कर खानी पड़ रही हो आम तोर पर भारते शादियों में दावतों में महमानों के लिए सारे खान पान की तैयारी रखी जाती है लेकिन इन दिनों सोशल मीडिया पर शादी से जुड़े कई वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहे हैं और लोग भी सोशल मीडिया पर ट्रेंड होने के लिए शादियों के दोरान ऐसे अजीब और गरीब काम करते नजर आते हैं तो सोशल मीडिया पर चुटकियों में वाइरल हो जाते हैं। कुछ इसी तरह से एक वीडियो इन दिनों सोशल मीडिया पर खुब ट्रेंट कर रहा है। जिसमें एक शादी के दोरान महमान को खाने के लिए रोटी नहीं मिली तो महमान खुद ही रोटी सेखते नजर आ रहे हैं। सोशल मीडिया पर यूजर भी इस शक्ष की खुब मज़े ले रहे हैं। तो चलिया ये देखते हैं ये मज़ेदार वीडियो। इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि एक बड़े से होटल में शादी हो रही है लेकिन यहाँ पर महमानों को रोटी नहीं मिली तो महमान खुद ही रोटी सेखते नजर आ रहे हैं। वाइरल वीडियो में आप देख सकते हैं कि एक शक्स जो वीडियो में नजर नहीं आ रहा वो रोटी बेल कर तवे पर रखता है उसके अपोजिट साइड में खड़ा एक शक्स तवे से रोटी सेख कर इसे गैस पर सेखने के लिए रखता है और उसके बाद एक अदने कूप ट्रेंड हो रही है और यूजर्स भी काफी मज़ेदार कमेंट करते दिख रहे हैं एक ने लिखा कि अब आगे क्या होगा हमें सबजी भी काटनी पड़ेगी तो दूसरे यूजर्स ने लिखा कि अब आगे अपनी चमच और प्लेट धोकर भी आप ही रखेंगे आप वैसी तमाम जानकारियों के लिए हमारे साथ जुड़े रहें और देखते रहें सहरा समय का डिजीटल प्लैटफॉर्म